हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम टो और चैनल सैम कोड्स इससे पहले वाले वीडियो में हमने देखा कि कमेंट, मल्टी लाइन कमेंट्स, निव लाइन, निव टैब किस तरह पाइथन लाइग्वेज में इन्पुट किये जाते हैं इस वीडियो में हम कुछ special बाते पढ़ने वाले हैं पर उससे पहले अगर आपने पाइथन लाइग्वेज की सीरीज नहीं देखी तो उससे सबसे पहले आपको देख लेना है तो इस लेक्चर में हम कुछ important topic का और करने वाले हैं जिसका पहला topic के variables, data types, type casting, program, quiz और पिछले वीडियो का winner भी इस वीडियो में हम shot out करने वाले हैं हम आगे बढ़ते हैं अपने topic के और तो सबसे पहले हम यह जान लेते हैं कि variable actually होता क्या है अब python variable is a reserved memory location to store a values आप variable को एक तोर पे box या container के form में भी देख सकते हो तो इसे और अच्छे से समझने के लिए मैं यहाँ पे एक memory ड्रॉ करता हूँ ओके अपनी memory नहीं अपने cpu की memory तो यहाँ पे होता क्या है आप जैसे ही कोई भी प्रोग्राम रन करते हो अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे a variable में 1a integer store करा सकता हो तो इसमें cpu क्या करेगा a variable को एक memory location प्रोवाइड कराएगा जिसका नाम देगा a अगर मुझे b variable में 2a integer print करवाना है तो cpu के memory location में b a integer print हो जाएगा तो यह basically होता है variables का काम तो देखो यहाँ पे variable दिये हुए जैसे name नाम का एक variable है वहाँ पे मैंने एक name लिखा है take with one ठीके जैसे एक num नाम का variable है जिसमें एक value लिखी है 3 5 4 5 3 एक sequence है देखो यहाँ पे 4 take 1 2 3 4 5 यह आप values ले सकते हो और यह आपके क्या होगे variables हो गए तो आपको यह topic clear हो गया होगा तो हम आगे बढ़ते हैं हमारे second most important topic के ओर python data types के बारे में जान लेते हैं तो यह आप यह five types के data types दिये हुए है जैसे कि first है numeric data type second है dictionary data type third है boolean data type fourth है set data type और fifth है sequence type data type जैसे कि आप picture में देख सकते हो numeric के three sub data types है जैसे कि integer complex number और float और sequence type data type में three sub data types है strings, list और tubal तो सबसे important यहाँ पे जो हमें basic programming करने में काम आएंगे वह है integer second one है float ठीक है third one है string यह most important data types है जिसे आपको बहुत बार इसका use होने वाला है इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं type casting के ओर तो how to type cast in python यह हम programming में पढ़ने ही वाले हैं पर इससे पहले मैं आपको एक बात बताना चाहता हूँ कि हमारे three playlists बन चुके हैं जिसकी पहली playlist है shorts second playlist है python language और third playlist है c language की तो आपको यह तीनों भी playlist जरूर देख लेनी है जिसके पहले playlist में आपको सभी shorts video मिल जाएंगे जो most important videos है आपको यह जरूर देखते रहने हैं इसमें python language की full course की videos होंगे second playlist में और third playlist में c language का full course आपको पढ़ाया जाएगा तो सभी playlist को आपको check out करना है आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो चैनल को subscribe कर देना है हम आ गए अपने pydroid application में हमने जो जो अभी तक concept इस video में clear किये है ओ concepts को समझने के लिए हम यहापे कुछ programs पढ़ने वाले है तो सबसे पहले हमने variable concept को समझाता तो अभी मैं यहापे var1 नाम का एक variable लेता हूँ जिसकी value मैं 4 यह print कर देता हूँ ठीके और var2 नाम का एक variable लेता हूँ जिसकी value मैं 3 यह print कर देता हूँ और इन दोनों को मैं add करने के लिए print करूँगा var1 plus var2 याने variable 1 और variable 2 को मैं print कर रहूँगा याने 4 plus 3 7 यह अपना output आना चाहिए तो देखते 7 यह अपना output आ चुका है इसके बाद मैं second concept पर आता हूँ तो यह तो होगे integers अभी इसके जगा पर अगर मैं string लिखता हूँ hello ठीके और यहाँ पर भी एक string लेता हूँ Sam Quartz ऐसे मैंने 2 strings लिए अब इसका output देखते क्या आता है hello Sam Quartz यह output आ गया इन दोनों का add किये तो अगर hello यह एक string है और आपने यहाँ पर variable 2 में 2 यह variable store करा दिया और इन दोनों के addition कर दी तो आपको मैं ओ भी सोच रहा है कि hello को तू के साथ कैसे की मैं add करा हूँ तो यह बात होगी अपनी variables की इस screen को clear करा दिया है और typecast के concept के और बढ़ने से पहले मैं आपको एक simple सा concept समझाना चाता हूँ अगर मुझे 10 times hello world को print कराना है तो क्या करेंगे print करेंगे hello world यही मैं 10 times लिखूंगा तभी hello world print हो जाएगा बट एक professional coder क्या करता है यहाँ पर 10 को multiply कर देता है ओके तो जैसे यह 10 को multiply करेंगा hello world दस बार print होगा अभी मैं यहाँ पर slash n का use करता हूँ hello world मुझे हर इसमें new line में चाहिए इसलिए तो देखो hello world यह 10 बार print हो गया है तो अभी हम आते हैं अपने type cast के concept के ओर तो basically type casting को समझने के लिए मैं यहाँ पर एक simple सा program ले लेता हूँ जैसे कि मैंने यहाँ पर a नाम का variable लिया जिसकी value 6 input करा दी और b नाम का variable लेता हूँ जिसकी value 4 यह input करा देता हूँ अभी इन दोनों को मुझे add कराना है तो क्या करूंगा print a plus b करा दूंगा जिससे यह दोनों add हो जाएंगे 6 plus 4 10 आ चुका है ठीक है बट इन दे केस यह अगर string होते यह 6 ना होता अगर यह string होता और यह भी एक string होता तो अभी क्या आता 64 यह output दिखाना चाहिए देगो 64 क्यूंकि यह string है यह अगर मैं world लिखता हूँ और यह अगर hello लिखता हूँ तो hello world प्रिंट हो जाएगा क्यूंकि यह string है यह string add हो जाते है बट हम पिछले केस में वापस जाते है यहाँ पर 4 और यहाँ पर 6 ओके पिछले केस में वापस जाते है और मुझे अभी value 10 चाहिए तो मैं type cast का यूज करूंगा देखो अभी मैं इसको इंटेजर में convert कर देता हूँ string को मैंने इंटेजर में convert कर दिया और इसको भी मैं इंटेजर में convert कर देता हूँ ठीके तो यह हो गया हमारा program और देखो आपको 10 यह value output में मिल रही है इसी को हम type cast कहते हैं ओके इसी concept में एक point आ जाता है जहाँ पे हमें type पता करना होता यहाँ पे questions बन जाते है तो देखो यहाँ पे एक three line का program दिया हुआ है x equals to 22 जिसको हमने print किया है x के value को हमने print कर दिया और इसी का type पता करने के लिए हमने print type x लिग दिया है मतलब x की value यहाँ पे 22 है यह 22 की इस data type में आता है यह पता करने के लिए हमने क्या किया उसके आगे type लिग दिया तो आप जैसे की output देख सकते हो output में 22 तो print हो गया बट उसके सामने class int भी print हो चुका है यहाँ पे आप second example देखो x में string प्रिंट किया है this is a string और वही हमने print करा दिया है और उसका type पता करने के लिए हमने print type और x लिग दिया this is just string यह तो print हो गया है पर class string करके उसका हमें type भी पता चल गया है तो यह है type casting का main use इसके बाद है हमारा quiz time तो यहाँ पे एक winner को शॉट आउट किया जाएगा next lecture में पिछले lecture में भी हमने quiz लिया था जिसका winner इस वीडियो के आखिर तक आपको पता चल जाएगा तो question है which data type consists in numeric option दिये गए है integer complex number float and all of the above जो सबसे पहले answer देगा वो हमारा winner होगा और पिछले इसका winner है अधीति शुकुला थैंक्स पो वाचिंग मिलते है अगले वीडियो में